हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग gautam buddha और mahavira के जीवनी को थोड़ा-थोड़ा करके पढ़ेंगे और याद करेंगे। आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग gautam buddha और mahavira के जन्म को देखते हैं। हम लोग ये कंपैरेटिवली पढ़ेंगे जिससे हमें ये आसानी से याद हो सके। सबसे पहला दोस्तों, gautam buddha का जन्म कब हुआ था? gautam buddha का जन्म हो, जन्म हुआ था 563 बीसी, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। यहाँ देखिए दोस्तों, मैंने इसे याद करने के लिए बनाया है 563, 5 के बाद क्या 6, 6 के बाद क्या 6 का आधा 3, 563 बीसी। तो gautam buddha का जन्म कब हुआ था? 563 बीसी में। दूसरी ओर mahavira का जन्म कब हुआ था? 540 बीसी, 540, 540 ईसा पूर्व। mahavira का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व और gautam buddha का जन्म हुआ था पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व। यहाँ देखिए दोनों में 5 है, यहाँ भी 5 है, यहाँ भी 5 है, लेकिन यहाँ पे 63 है, यहाँ पे 40 है। कितने का अंतर है दोस्तों? 23। कितने का इन दोनों के बीच में अंतर है? 23। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, gautam buddha का जन्म कहाँ हुआ था? यह देखिए दोस्तों, हम लोगों ने gautam buddha का बहुत ही एक लंबा प्रतिमा बनाया है। यह देखिए एक बहुत लंबा पिक्चर है या फिर बोले बहुत लंबा स्टैचू है। इस लंबा से हम लोग याद कर सकते हैं लुम्बिनी। क्या याद कर सकते हैं? लुम्बिनी वन। gautam buddha का जन्म हुआ था लुम्बिनी वन कपिलवस्तु में, जबकि mahavira का जन्म कहाँ हुआ था? mahavira का जन्म, यह देखिए दोस्तों, मैंने कुंड बनाया है, कुछ कुंड आप देख सकते हैं यहाँ, कुंड 1 2 3, कुंड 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 कुंड। इसे हम लोग याद करेंगे, निमोनिक्स हम लोग क्या करेंगे? कुंड। कुंड मतलब एक वह जलाशय, कुंड मतलब क्या हुआ? जलाशय। तो mahavira का जन्म हुआ था वहां पे क्या है? कुंड है, कुंड है, कुंड है, कुंड है। इसी कुंड से हम लोग याद करेंगे कुंड ग्राम। mahavira का जन्म हुआ था कुंड ग्राम में। mahavira का जन्म कहाँ हुआ था? कुंड ग्राम में, जो कि वैशाली के निकट है। बिहार में वैशाली के निकट क्या है? कुंड ग्राम। यहाँ आप पिक्चर से याद कर सकते हैं, कुंड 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 कुंड, कुंड से क्या हो गया? कुंड ग्राम। तो mahavira का जन्म कब हुआ? 540 ईसा पूर्व में और कुंड ग्राम में वैशाली के निकट। जबकि gautam buddha का जन्म कब हुआ? पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। लंबा से हम लोगों ने याद किया लुम्बिनी वन, जो कि कहाँ है? कपिल वस्तु में। आइए अब आगे की ओर बढ़ते हैं।
और हम लोग जन्म तो हम लोगों ने याद कर लिया, अब मृत्यु को भी हम लोग याद ही कर लेते हैं। यहाँ देखिए, जिससे हम लोगों को बहुत स्पष्ट क्वेश्चन एग्जामिनेशन में आते हैं। फिर से हम लोग सबसे पहले देखेंगे gautam buddha और उसके पहले उसके बाद हम लोग देखेंगे mahavira. मृत्यु को हम लोग निर्वाण कहेंगे। यहाँ देख लीजिए दोस्तों, gautam buddha जब 80 साल के हो गए, कितने इयर्स ओल्ड हो गए? 80 साल के, 80 80 80 80 इयर्स। जब 80 साल के हो गए तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व उनका जन्म हुआ था। पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में, और 80 वर्ष बाद चार सौ तिरासी, फोर एटी थ्री। कितने वर्षों बाद दोस्तों? 80 वर्षों बाद। आप सोच सकते हैं 80 वर्ष के gautam buddha हो गए। यदि 80 वर्ष के हो गए तो कितने बूढ़े हो गए होंगे, कैसे चलते होंगे और कैसे वो रहते होंगे। 80 साल जो कि बहुत ज़्यादा एज होता है दोस्तों। तो इस 80 साल को हम लोग पाँच सौ तिरसठ में से यदि घटा दें तो आ जाएगा चार सौ तिरासी बीसी, फोर एटी थ्री बीसी। तो gautam buddha का निधन चार सौ तिरासी ईसा पूर्व हुआ। अब देखिए, इसे हम लोग या अब एक और देखेंगे कि इनका मृत्यु कहाँ हुआ, तो कुशीनगर, कुशीनगर। और इनके मृत्यु को हम लोग क्या कहते हैं? महापरिनिर्वाण, महापरिनिर्वाण। ये तो आप लोगों को याद भी होगा दोस्तों, इनके मृत्यु को हम लोग क्या कहते हैं? महापरिनिर्वाण। यहाँ देखिए, जब gautam buddha का मृत्यु हुआ तो वो तो थे 80 साल के, लेकिन उन्होंने जिंदगी भर तपस्या की, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई और ज्ञान, ज्ञान की प्राप्ति होने के कारण जब उनकी मृत्यु हो गई, जब उनका निर्वाण हुआ तो वो बहुत खुश थे, बहुत खुश थे, अपने पूरे जिंदगी के लिए बहुत खुश थे। हम लोग कुशीनगर को निमोनिक्स खुशी से याद करेंगे, कुशीनगर को निमोनिक्स खुशी से याद करेंगे। दोस्तों, आज के ज़िंदगी में हम लोग ज़िंदगी भर पाप करते हैं, हम लोग ज़िंदगी भर गलत काम करते हैं, तो मरते के समय भी हमें खुशी कहाँ मिलेगी, हमें संतोष कहाँ मिलेगा, हमें हमेशा दुखी रहेगा। लेकिन यदि हम तपस्या करते हैं, अच्छे काम करते हैं, तो इसी प्रकार gautam buddha ने भी क्या किया, उन्होंने तपस्या किया जिंदगी भर, उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हुई, तो अंत में वो अनंत खुशी को प्राप्त किया। उन्होंने अनलिमिटेड हैप्पीनेस, हैप्पीनेस यहाँ वर्ड हम लोग नहीं यूज करेंगे, खुशी को प्राप्त किया और उसके बाद उनका क्या हो गया, निर्वाण हुआ। इसी से हम लोग याद करेंगे कुशीनगर, उनका निर्वाण हुआ कहाँ पे हुआ, कुशीनगर। इसी प्रकार से हम लोग यहाँ भी देख सकते हैं दोस्तों, mahavira, mahavira का जन्म हम लोगों ने देख लिया कि 540 ईसा पूर्व हुआ था, mahavira का जन्म हुआ था 540 ईसा पूर्व, और जब उनकी मृत्यु हुई तो वह थे 72 वर्ष के, वो थे 72 वर्ष के। इसी से हम लोग देख सकते हैं 540 में यदि हम लोग 72 घटाएंगे दोस्तों तो चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व आएगा। तो इनकी मृत्यु कब कहाँ हुई, महात्मा mahavira की, महात्मा mahavira की, महात्मा बुद्ध ऐसे हम लोग कहते हैं, लेकिन mahavira को भी महात्मा हम लोग कह सकते हैं। क्यों कह सकते हैं? क्योंकि उन्होंने भी जिंदगी भर तपस्या की और क्या, वो बहुत पावरफुल हो गए। वह क्या हो गए? बहुत पावरफुल हो गए। उनमें क्या था? बहुत ही ऊर्जा था। उनमें क्या था? बहुत ही पावर था। क्यों था? क्योंकि जिंदगी भर उन्होंने भी क्या की? तपस्या की, अच्छे काम किए। उसी से हम लोग याद करेंगे कि उनकी मृत्यु कहाँ हुई? पावापुरी में। इस पावापुरी को हम लोग याद कर सकते हैं दोस्तों पावर से। इसके लिए जो निमोनिक्स लेंगे हम लोग क्या लेंगे? पावर। इस पावर से हम लोग याद कर सकते हैं पावापुरी। यह देखिए दोस्तों, पावापुरी को हम लोगों ने क्या लिखा है? पावरपुरी। तो उनकी जब मृत्यु हुई तो उनके पास बहुत से पावर थे, उनके पास बहुत सी शक्तियां थी। उसी पावर से हम लोगों ने याद किया है पावरपुरी। तो उनका डेथ कब हुआ दोस्तों? बहत्तर वर्ष की उम्र में, चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। कहाँ पे हुआ? पावापुरी में हुआ।